Assalamu alaikum dear students. Hope you all are doing well. This is your computer class and today our topic will be print a document in MS Word. This is the part fifth of the video. So students, let's start. तो स्टूडेंट्स आज हम देखेंगे हम अपनी फ़ाइल को कैसे प्रिंट कर सकते हैं। तो उसके लिए आप ऊपर फ़ाइल पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे प्रिंट पे आप क्लिक करेंगे। ये तो ये यहाँ पे आपको प्रिंट के ऑप्शंस मिल रहे हैं। तो उससे पहले हम देखेंगे यहाँ से आपको अपनी डॉक्यूमेंट का प्रीव्यू मिल रहा है। इसका मतलब ये होता है कि जब आप अपने डॉक्यूमेंट को प्रिंट करेंगे तो वो कैसा दिखेगा पेज पे, ठीक है। तो यहाँ पे आप जूम इन और जूम आउट भी कर सकते हो एक क्लोज़र व्यू देखने के लिए यहाँ पे, ठीक है। आपके पास जूम टूल है और यहाँ पे आप पेज नंबर्स भी चेंज कर सकते हो कि आपको किस पेज नंबर का प्रीव्यू देखना है। जैसे मैंने यहाँ पे किया three of three, that means तीन पेज की फ़ाइल है और ये मेरा पेज नंबर थर्ड है। तो मैं यहाँ पे प्रीवियस भी देख रही हूँ, यहाँ पे मैंने बैक किया तो ये मेरा पेज नंबर वन आ गया। तो ऐसे आप अपने डॉक्यूमेंट का प्रीव्यू देख सकते हैं। तो प्रीव्यू करने के बाद अब आप यहाँ से सिलेक्ट करेंगे अपना प्रिंटर जिससे आपको प्रिंट आउट निकालना है। तो जैसे मैंने यहाँ पे सिलेक्ट किया है एप्सन एल ट्वेंटी सीरीज़। तो उसके बाद आप सेटिंग में देख सकते हैं यहाँ पे आ रहा है प्रिंट ऑल पेजेस। तो जब आप यहाँ पे क्लिक करेंगे आपको डिफरेंट ऑप्शंस मिलेंगे। तो सबसे पहले अगर आप करेंगे प्रिंट ऑल पेजेस, इसका मतलब है जितने भी पेजेस आपकी फ़ाइल में है, जैसे मेरे पास यहाँ पे थ्री पेजेस है तो मैं चाहती हूँ सारे पेजेस प्रिंट हो, तो मैं करूँगी प्रिंट ऑल पेजेस और ऊपर मैं प्रिंट करूँगी तो तीनों पेजेस प्रिंट हो जाएंगे। उसके बाद आप फिर से क्लिक करेंगे, आपको एक और ऑप्शन मिलेगा प्रिंट करंट पेज। तो जिस पेज पे मेरा अभी कर्सर है वो वाला पेज मैं प्रिंट करना चाहती हूँ, तो यहाँ पे मैं प्रिंट करंट पेज कर लूँगी और वो पेज प्रिंट हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पे आता है print custom range. Custom range का क्या मतलब होता है, यहाँ पे आप रेंज दे सकते हो आपको किस पेज से किस पेज तक प्रिंट करना है। अगर मेरे पास दस पेजों की फ़ाइल है, मैं चाहती हूँ बस वन से लेके फोर तक प्रिंट हो, तो मैं यहाँ पे टाइप करूँगी अकॉर्डिंगली अपनी रेंज, जो पेजेस मुझे प्रिंट करने होंगे। तो उसके बाद आपको नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पे मिलेगा प्रिंट वन साइडेड, यहाँ पे सिलेक्ट है तो आपको वन साइड से पेज के ओनली वन साइड से प्रिंट करना है तो आप सिलेक्ट कर सकते हैं। पेज के दोनों साइड से, बोथ साइड से आपको प्रिंट चाहिए तो अकॉर्डिंगली आप अपना ऑप्शन यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं।
उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन आता है कोलेटेड का। तो ये किस पर्पज़ के लिए आपको यूज़ आता है? तो जैसे आप चाहते हैं कि आपकी जो फाइल है इसकी तीन कॉपीज़ निकलनी चाहिए या चार कॉपीज़ निकलनी चाहिए। तो अगर आप कोलेटेड सेलेक्ट करते हैं तो आपको इस तरीके से आएगा कि पहले आपको जो आपकी फ़ाइल है इसका अगर तीन पेजेस की फ़ाइल है तो आपको ऐसे प्रिंट होगा one comma two comma three. तो that means page number one two three, तो पहले पूरी फाइल प्रिंट होगी। उसके बाद फिर से आएगा पेज नंबर वन टू थ्री और उसके बाद फिर से वन टू थ्री। तो that means सीक्वेंस में पहले एक फ़ाइल की एक कॉपी आ जाएगी, फिर दूसरी, फिर तीसरी। और आपको यहाँ पे दूसरा ऑप्शन भी मिलेगा जिसको हम अनकोलेटेड कहते हैं। तो उसमें ऐसा होता है कि पहले पेज नंबर वन की तीन कॉपीज़ आएगी, फिर पेज नंबर टू की तीन कॉपीज़ आएगी, फिर पेज नंबर थ्री की तीन कॉपीज़ आएगी। That means वहाँ पे सीक्वेंस ऐसे रहेगा वन कॉमा वन, ठीक है, इसी तरह से two comma two comma two, फिर इसी तरह से थ्री कॉमा थ्री कॉमा थ्री। तो आप देख सकते हैं कोलेटेड में है वन टू थ्री, ठीक है, और अनकोलेटेड में आप देखेंगे one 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 two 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 three three three. तो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट आपका ऑप्शन यहाँ पे आता है पेज ओरिएंटेशन का। तो यहाँ पे मेरा सिलेक्टेड है पोर्ट्रेट ओरिएंटेशन। तो जो अभी मेरा पेज यहाँ पे है दिस इज़ पोर्ट्रेट, ठीक है। तो या मैं चाहती हूँ मेरा पेज लैंडस्केप फॉर्म में प्रिंट हो तो मैं इसकी ओरिएंटेशन यहाँ पे चेंज कर सकती हूँ। तो मैंने लैंडस्केप पे क्लिक किया तो ये मेरा पेज लैंडस्केप में आ गया। उसके बाद आप यहाँ पे सिलेक्ट करें आपके पेपर का साइज़। तो मैंने यहाँ पे लेटर साइज़ सेलेक्ट किया है, तो आप यहाँ पे देखिए। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन आता है मार्जिन्स का। तो यहाँ पे आप सिलेक्ट कर सकते हैं आपके पेज के मार्जिन्स, आपको पेज के टॉप में, बॉटम में, राइट में और लेफ़्ट में कितनी स्पेस चाहिए तो वो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन मिलता है वन पेजेस पर शीट। तो यहाँ पे आपको डिफरेंट ऑप्शंस मिलेंगे। तो इसका मतलब ये है कि आपको एक शीट पे कितने पेजेस चाहिए, कितने पेजेस प्रिंट करने हैं आपको एक सिंगल शीट पे, तो वो यहाँ पे आप डिफरेंट ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। It's it's totally up to you कि आपको अपने पेज का प्रिंट आउट कैसे चाहिए। तो इस तरह से आप MS-Word में सेटिंग करके अपना प्रिंट आउट ईजीली निकाल सकते हैं। I hope you have understood today's lecture. This is all for today. Allah Hafiz.